ये कोटा यार का घर है ये है पेरुनारी राना सिंगहम इनके दादा के दादा मिलिटरी स्कूल के टीचर थे जब मर्धु पांडी के हाथों में ये गाउं था उनकी वज़े से इनके खांदान का नाम योध्धा हो गया संस्कृती इनके जीवन शैली में देखती है लोगों को खाना खिलाना इनका सबसे बड़ा परोपकार था कम से कम रोज 50 लोगों को खाना खिलाते हैं बहुत बड़े दिमवाले हैं ये लेकिन समय बदला और आज लोग इनके इज़त नहीं करते पता नहीं क्यों ये अपने लिए तीसरी बार दड़की देखने आये हैं नमस्ते जीजा जी बात सुनिए बहन ने उल्टी किये शायद गर्भ से है अरे उसे पित हो गया होगा पित नहीं हुआ जीजा जी डॉक्टर ने कहा है प्रेग्नेंट है माफ कीजिएगा दरसल पंडित ने मुझसे कहा था कि मेरी बीवी गर्भ होती नहीं होगी क्या हम इसे नौ मेहनी के लिए टाल सकते हैं क्या अगर बेटी हो गई तो मैं यहाँ जरूर आऊंगा वनावन मादेवी उनकी पहली बीवी है इससे इनकी चार बेटिया है बड़े दुख की बात है कि एक भी बेटा नहीं पंडिजी के हिसाब से मेरा पुत्रयोग नहीं है वरना मैं आपकी इच्छा पूरी कर देती मुझे भी ऐसा ही लग रहा है यह बताओ मैं अगर दूसर उसने अपनी चोटी बहन पंजावन मादेवी की शादी अपने पती से करवा दी थी वो भी बड़े धूमधाम के साथ लेकिन भगवान का इरादा कुछ और ही था और पेरु नहीं ने तीसरी शादी कर ली चोटी बेटी मंगममा अपने क्लास्मेट के प्यार में पढ़ गई और प्रेगनेंट हो गई जब मा के डेलिवरी होने वाली थी तब बेटी साथवे महीने में पहुँच गए पंजावन मा देवी के प्रसय का समय भी आ गया है कि मुझे लगता है हमारे जमिनदार फिर से बाप बने हैं तीन बीबियों से लड़कियां हो चुकी है मतलब इस बार लड़का ही होगा पिर से लड़की हुई है न मुझे तो तरस आता है न और तो पर सुनिये अगर यह गावाल हमें आपकी वसीद नहीं देंगे तो चलेगा हमारी बेटी मेरे बात सुनिये जी आपको लड़का चाहिए ना आपकी ये मनों कामना चल्दी ही पूरी हो जाएगी क्या आपको बेटिया पसंद नहीं है पिता जी हे मेरे पास आओ यहां बैठो सुनो अगर मैं तुम्हें पसंद नहीं करता तो तुम्हारा नाम रानी क्यों रखता अब देखो न यह महालक्ष्मी रानी यह वैवहलक्ष्मी रानी यह संयुकता रानी जहां सी रानी और यह नई मैमान जो है यह है पदमावती रानी अपने नाम के जैसे तुम सब रानी है और जहां भी तुम सब की शादियां होंगी वहां रानी बन कर ही रहोगी लेकिन जरा सोचो मेरे मरने के बाद तो कोई ऐसा राजा चाहिए ना जो तुम सब का ख्याल रखे कहानी में ट्विस्ट ये था कि उनकी बेटी मगम्मा ने एक बेटी को जनम दिया पेटा जी खुश रो बेटी खुश रो पेटा जी आपको हमेशा से बेटा चाहिए था ना आप इसे रखेजिए आपने बेटे की हैसियत से इसकी परवरिश कीजिएगा मैंने घरवाने से बात कर ली है पिता जी तु भी अपने पिता की तरह बड़े दिलवाली है तुम्हारे मुसे ये बात सुनकर बहुत खुशी हुई इसके आने की खुशी में क्यों आप 500 लोगों को खाना खिला जाए अब इसका नाम क्या रखा जाए शिव शंकर कुमार बेटी तुम्हारी बातों से मुझे बहुत खुशी हुई इसे पकड़ो वैसे मैं अपने नाती को अपना बेटा कैसे बना सकता हूँ असली खुशी तो तम मिलती जब मेरा बेटा अपने खुन का हो क्या हुआ कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम अपनी जिम्मेदारियों से भाग रही हो अब जरूरी बात ये थी कि सिवा गामिनी सेलवम पूरी तरह से तुम्हारा है मगा मा उसकी मा है ये सभी लोग केले के फत्ते के लिए आएं क्या अरे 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 क्या हुआ मालिक हम सभी लोग मंदिरों में तीन दिन से लगातार प्राथा कर रहें कि आपको बेटा ही हो और आज बहुत ही अच्छा दिन है आज वो दिन है जब मुर्गन असुरों का सर्वनाश किया था आखिर में उनका पाँच्वा बच्चा उनकी पहली बेवी से पैदा हुआ और उनकी छोटी बहन ने अपना दूसरा बच्चा पैदा किया यह है हमारे खांदान का वारिस मुझे जितनी खुशी है उतना ही डरा हुआ हूँ मैं ऐसा क्यों? अकेला बेटा और उसकी पाँच बहने सोच रहा हूँ उसके उपर कितनी जिम्यदारिया होंगी जब मेरे बेटे की सभी पाँच बहने शादी करने के बाद अपना अपना घर बसा लेंगी तो उनके बेटे, भाई, बेहन, रिष्टेदार सब के इकठा होने पर मेरा बेटा सब को कैसे सम्हाल पाएगा? इनका खांदान जो दिलेरी और इससक के लिए जाना जाता है आज वो लोग कि इसमें भाद ले रहे हैं जो एक पैल का देस है मालिक कोडियार्जू जिंदावार मालिक कोडियार्जू जिंदावार मैं इसससकी दिखर पोर्स करूंगी इसका फोटो क्यों ले रहा है तुझे यह रेज जीत कर गाउं का नाम उचा करना है गुना सिंगम नहीं जीतना चाहिए ऐसा नहीं होगा भाई पेरुनाही रणा सिंगम कन्या राशी चित्रा नक्षत्र वनावन मादेवी रिशब राशी रोहीनी नक्षत्र पंजवन मादेवी कुम्ब राशी पुरा तड़ी नक्षत्र सेंबियन मादेवी करकर राशी पुनर पुसम नक्षत्र तामराई मनाला सेडियार और ये है सबसे चोटी बेहन की बेटी का पती मतलब पिता जी और ये दूसरी बेहन का पती है दो भाईयों ने दो बेहनों के साथ शादी की लेकिन दोनों भाईयों की एक दूसरे से बिल्कुल नहीं बनती कितने भी लोगों प्रतियोंगिता में जीतेगा तो मेरा भाई ही गाउं की बजाए तु भाई को सपोर्ट कर रही है कितनी स्वार्थी है और ये है तीसरी बेहन की बेटी जहासी रानी हमारी तरफ से मेरे भाईया हिस्सा लेते हैं उनके पती इंद्रजीत अरे अब बस भी गरो अपने भाई की दालीव नमस्ते और ये है पाचवी बेन मेरे दादा की दूसरी बीवी की बेटी इनकी सिर्फ एक ही बेटी है क्या बात है यो बाई तुम लोगों ने देखा क्या तुम लोगों ने इस खुशी को कभी महसूस किया है क्या है इन बेलों को इनसान से ज़्यादा इज़्जत दी जाती है और स्वागत किया जाता है हलो फ्रेंस रेस शुरू होने के लिए सारे बेले इंतजार कर रहे हैं मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे आंकल गुडा सिंगम ही जीतेंगे आज की रेस में मेरी मामा ही जीतेंगे मामा का नाम क्या है उनका नाम है गुडा सिंगम शीरा गोत्रम हत्तन नक्षत्रम कन्या राशी सव बेलों के चोड़ी रेस के लिए तयार है हएए हर आरे मामा जी कहाई है मामा हुआ हुआ है बखाए यह लुट है आप देख रहे हैं कि इस प्रद्योकता पे बहुत सब्रबन चक्र हो रही है सबी प्रद्योकी अपना पूरा जोर लगा रहे हैं देखे एक स्टूणिग विजह होगी है और तों कि आपाजी मारत देखाता है आमामा दिल आपना देखने लेखे और यह देखिए खुड़ा की पर शंड़ा है चब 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 जब दे राई राई समें के समें दुट्यों की अपना पूरा पूरा रहा है कभी को ताहिया हो रहा है तब को जिशा हो रहा है कभी को जिशा हो राई मुछ़ अ मुछ़ रहा है और अर करें अर दया है हाई वेरे मामा और कोडिया रसूर ने एक साथ पढ़ाई किये थी चौथी क्लास से वो दोनों एक दूसरे से जगडते ही रहते थे खरीब बच्चों के भविश्य को रोशन करने वाले मिस्टर सूरिया वो आज के स्काहिकर में यहां पर थोड़ी देर में बना रहे हैं वो आज उके हैं जोरदार तालियों से उनका स्वागत कीजिए तुम्हारे जैसे लोगों की वज़े से अफितक हमारी परंप्रा जिंदा है लाइए भाईया एक माला काफी नहीं है और दो माला चाहिए मतलब मैंने तो बस गाड़ी हां की असल में भागने वाले तो यह हैं अच्छा है क्या यह लो तालिया अब बताओ अब तो खुश हो ना तुम्हारा नाम क्या है गोया सिंगम मैया नाम बहुत अच्छा है यह लो तुम्हारे जीत काई नाम इसा बहुत अच्छा लग रहा है यह क्या चीज है पुदीने वाला चाहस है सहत के लिए अच्छा होता है अच्छी बात है अच्छी बात है जिस काम से आया हूं वह बता के निकलता है आने वाले चुनाओं के लिए अगर आप कहें तो मैं भी खड़ा हो जाता हूं मुझसे पूछ रहे हो अगर मैं किसी से कहूंगा तो कोई भी वोट नहीं देगा पूरे गाओ का वोट मुझे नहीं चाहिए सिर्फ आपका वोट मुझे चाहिए बहुत है क्योंकि आप इस ये पूरा गाओं ही आपका है पूरे पाँच हजाल से जादा वोट है इस गाओं में ऐसा है क्या इतने सालों से मुझे पता ही नहीं है भाई साहब कार्तिके की तरह ब्रमान का ब्रमन करने से अच्छा कि गनेश जी की तरह सिर्फ आपकी परिक्रमा कर लूँ मेरे लिए ब आप एक काम कीजिए आने वाले नौतारिक को मेरे नातिन की कान की छिदाई के रस्म है अच्छा अगर आप उस दिन आते हैं तो सबी लोगों से मुलाकात हो जाए अच्छी बात है अच्छी बात है मैं आ जाओंगा चलता हम अच्छा हमारे घर जो भी आता है मुसे यह दे सबको निमंत्र दे दिया ना कभी-कभी ऐसा होता है कि जब हमारे घर में फंक्षन होता है तो कोई नाराजगी के वज़े से नहीं आता है मैं चाहता हूं कि इस बार के फंक्षन में सभी लोगा है ठीक है सबके नाम के साथ उसकी उपाधी भी लिखी हुई है तो पिर मेरा सिर्फ नाम लिखा उपाधी क्यों नहीं लिखी सब लोग ज़ादा पड़र लिखे इसले साथ में उपाधी लिखी लेकिन आपने तो सिर्फ दसवी तक पढ़ाए कि है ना दॉक्टर चलाने वाल में प्रेस नाम के बगल में गर्व से प्रेस लिखा हुआ है मैं खेती वाड़ी का काम करतां हो तो मेरे नाम के साथ किसान लिखना चाहिए यह कर देद सेगा उसका चपल से मरूंगा गोर जिंगाम यह गर्व से पढ़ने में भी अच्छा लगता है मैं भी हर मैंने करीब डेड़ लाग रुपे कमाता हूं हर काम में रिटायर्मेंट है लेकिन हमारे काम में कोई रिटायर्मेंट नहीं होती है कैसे दिन आ गए हैं अपना राश्ट्रिय व्यवसाय सबको याद दिलना पड़ता ह सुपब है अब जवाब दीजे महाशे अरे बेटा जी यह जो बोल रहा है वह बिल्कुल सही है मेरे ख्याल से व्यवसाय के बारे में किसान लिखना ही सही रहेगा अशा कि पिताजी सिर्फ इसी की पत्रीका में किसान लिक्षा देना होगा मैं कुछ नहीं जानती नहीं पत पिछा मत करवाई जी जाजी रहने दो बागी सब कुछ मैं सम्हालूंगा ठीक है आती हुमा आज है हाई फ्रेंज आज हमारे परिवार में कान चेदने का वंक्षिन है मेरी छोटी बहन और भाई का मेरे प्यारे घुड़ा सिंखम पूरा गाउँ चौक गया उन्हें देख प्रेंगे उन्होंने पहले बता दिया था कि वह नहीं आ पाएंगे इस ने लगवाएं छोटे जोट वागे वह अंदर है एक यह जिसके पीछे सारी लड़कियां घूमती रहती है और एक मैं हूँ जिसकी तरफ कोई देखता तक नहीं है क्या हुआ हुआ है मामा आप से ज कुंडली मामा कैसे हैं और अगर आप कहां तो ममी बापा को लेकर आती हुआ ठीक है आप हां कहेंगे तो काम चुरू करते हैं पोच लो पापा भी कह रहे थे कि जल्दी जाना है ना तो उस तरफ पी सारु सापको दो किसी दिर सब्सक्राइब को इंप्रेस करने में लगी ह बहुत चलाक है लगता है सब लोग मिलकर इन दोनों की शादी करवा देंगे तो हम लोग किसलिए हैं देखती हूं शादी कैसे होती है पून अमी गुणा की बीवी बनेगी इसे कोई नहीं बदल सकता है सबसे पहले उसका ही अधिकार बनता है वो बाहर की थोड़ी ना है शुरू हो गया यहां पर विधान सभा मामा इधर देखो यह पांचों बेहन ना एक दूसरे के करीब हैं सिर्फ ऐसा दिखाती हैं लेकिन अंदर बहुत बड़ी गुट बाजी है यह है गुरूप ए और वो है गुरूप बी समारों खतम होने दीजे फिर देखिएगा कैसे एक दूसरे के खिचाई करते हैं जैसा नाना और गुड़ा सिंखम जैसा मामा बहुत खुश नसीब बच्चों को लिए एक मैने में बाल वापस आ जाएंगे रो मत हरे आईए आईए वो मेरी पहली बेटी है दूसरी बेटी तो वह है हां बैट जा बैट जा आज सर्फ एक गले में तेरा भाई दानवीर करने का जो ऐसे लुटा रहा है चल चल बड़े रिती रिवाद दिखा रहे हैं यह अपना रिवाद सही से निभा रहा है और उनको देखी मूँ मूड कर जा रहे हैं बेटी को परनानी से आशिरवाद दिलवा दीजिए 90 साल के आसपास उमर होगी अरे सुनो जड़ा यहाओ चासी के बच्चों को कितने तोला सोना दिया कुल मिलाकर अठा तोला होगा और क्या जब मेरी बच्ची की कान छेदने की रसम होई थी तब तुम्हारे पापा ने छे तोले दिये थे अठारा तोला सोना पैनाने के लिए तेरी बेटी शहर में पैदा हुई है क्या हो साले साब अगर रीती रिवास निभाना ही है तो फिर एक जैसे निभाना चाहिए न ऐसे भागों करना है आप फिर से शुरू हो ओगए जो नहीं करता है उसे तो चोड़ देते हैं आप लोग और जो करता है उसे टोकने की आदद पड़ग है यह पनी बेटी के गले में देखो 4 में तुम अपने बेटे के गले में देखो किया कह रही थी कि अब किसके घर में जगड़े नहीं होते लेकिन फंक्षन में तो सबको आना चाहिए न यह क्या है जब आप आते हैं तो वो नहीं आते और वो आते हैं तो आप नहीं आते रिष्टा तूड़ जाये तो फिर जुड़ने ही पाता है देखे आप चिंता मत कीजिए दोनों भाईयों क नहीं होती है रिष्टों को सम्हालना भी तो आगर हम नहीं देते तो हमें नीद भी तो नहीं आती एसा हिरे ना बदल मत जाना जी सबस्वतित ही कि अगर तुम अपने मूं से कहा देते तो मुझे अकी तुम भी ना किसी की बातों पर द्यान आ जाकर भाणा कुदा आ आज का खाना तो बहुत ही स्वादिष्ट था अब बेटे की कमाई से घर पर बैठ कर खाने का आनन दी कुछ और है सुन बेटे खेती बारी तो तुने समाल ली बहुत अच्छा कर रहा है तू अब सोच रहा हूं कि घर की जिम्मेदारी भी तुझे साउप दूँ अरे चुप रही है पापा अरे पचास साल से तो मैं समाल रहा हूं ना मुझे लगता है कि तू मुझसे बेटर समाल सकता है कितना अच्छा हो कि हमारे पूरे परिवार का एक गृफ फोटो घर की दिवाल पर लगे और यह मेरी दिली ख्वाहिश है और तब मेरे मरने के बाद अंखों से कभी भी आंसु नहीं आना चाहिए कई मेरी आंखों में आसु ना आ जाया है रुको रुको अरे रुक जाओ देखा नहीं रोकी गाड़ी बुड़ी देखकर भी नहीं रोकते हैं बेशारम कहीं कि यह हुआ दादे एक घंगे से इस बोरी को लेकर खड़ी हुई इसे बाजार ले चलूगी तब दो पैसे कमा पाऊंगी तुम मुझे छोड़ोगे बाजार में गाड़ी वाले तो गाड़ी नहीं रोकते तुम तो जवान हो छोड़ो मुझे अरे सुन दादी को गाड़ी में बिठाओ क्लों आक है आया क्लों पिष्ञ आया करें काम हैंड़त昨 मस्क्लिट नहीं रॉत कानर क्लों जहाँ़न र्लाग सक्षरवार क्लैंट नहीं हो जन्य उठकें हुट्ध एंय नहीं हो सै अ हो जो तो हुर आए Pres Simply जोड़ से जोड़ से रुख जाओ रुख जाओ रुख जाओ यो दोस्ट अरे मैं दूलाए तो भूम पे घुम रहा है काला पड़ जाएगा आँ भाई सहीगा आपने शाधी में रिष्टेदारों को क्या देने वाले हो बिस्किट दूगा भाई हाँ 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 लोटा बर के कॉफी दे देना बिस्किट खाते हुए जाएंगे वापस एक एक पौधा दे देना कल वो पेड़ तुम्हें च्छाओ और नाम भी देगा अब बीच में चला रहे थे हमने हौन बजाय था क्या अगर गाड़ी ने अटा ही तो पुलिस को बलाऊंगा और मैं सिंगम को बला पंदरा साल से एक दिन किसान बनकर देखो उसकी ज़रूत नहीं है सिर्फ एक दिन किसान के साथ रह कर देखो दब पता चलेगा कि किसा कितना तकलीफ उड़ाता है पता होता तो दादी को रोड़ पर चोड़ कर नहीं जाते आज के बाद इस बस में सीट नहीं होनी चाहिए अब पैनर निकाल रेडी मामा आए रहा है आप आता जाने दो चलो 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 ऑगया ऑच्छा सुन हाँ मामा ड्राइवर की सिर्वी उखाड नीया क्या बहुत देर से बैट कर आ रहा है वह नेए दादी को वो बीच राश्ते में उतार सकता एसी ये वह जहां तक जाये गी महाता है सपार्जी मामा जै कि दादी के उतरने तक या फेर पार्टी लगे रहो लगे रहो मामा अधर अपनी गाड़ी खड़ी है आजाओ आजा चलो मैं भाया पांच रुपए दिये हैं मैंने एक रुपए वापस कीजिए छुटे नहीं है बेटा अगर होते भी न तो भी नहीं देता टेकेट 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 किदर जाना है किदर जाना है पता नहीं है यह किदर जा रही है किदर जा रही है किदर जा रही है टेकेट टेकेट ट लड़की के बारे में गलत नहीं बोलना चाहिए और हाँ लगता है मैंने इसको कहीं पर तो देखा है हर खुब्सूरत लड़की को देखकर लड़के बोलते हैं किसको कहीं देखा है मामा साब यह हमारे कॉलेज के एगरिकल्चर डिपार्टमेंट के हैड है आपके बेटी के बहुत सारे आर्टिकल्स आरे अगर वो कॉलेज में आकर स्पीच देगा तो स्टुएंट्स को मोटिवेशन मिलेगा ना अरे ने मुझे यह स्पीच होगा देना नहीं आता अरे उसमें को के लेके पौधे लगाएंगे अरे यार यह तो वही बस वाली है ना संगीत बहुत ही अच्छा है ना सिर्फ संगीत ही दिख रहा है क्या मामा समस्थ दर्शिकों का बहुत-बहुत धन्यवाज बड़ी नानी यहां तो यह अब देखिए हमारी चीफ गेस्ट मेरा पोठा आ गया क्या करना मेरी कोई इच्छा नहीं है खौईश है अब हम गुरा सिंधम जी से अन्रोथ करते हैं कि वह मंच पर आएं और दो शब्द कहें मामा मेरे बारे में भी दो बात है कि वेल्कम सर्थ नमस्कार आप सबने खाना खाया गया लिक्टी पकड़ने वला हाथ है पहली बार माइक पकड़ा है तो समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कहां से करूँ आपका संगीत बहुत ही अच्छा था अच्छा वैसे बड़े बुज़र्गों ने कहा है कि धान का एक बीच और एक अच्छा शब्द दोनों भी एक समान होते हैं जैसे कि अगर हमें एक अच्छा बीच अच्छी जमीन में बोते हैं तो वो सौ गुना ज्यादा फसल देता है जब इन्होंने मुझे यहां पर बुलाया तो मैंने तुरंट हां के दिया ज्यादा दर माबाब बच्चों से पूछते हैं कि तो इंजिनियर बनेगा या डॉक्टर बनेगा या कलेक्टर बनेगा लेकिन कृशी का एक आप्शन कोई नहीं देता है लेकिन मेरे पिता जी करशी हमारे भारत की रीड की हड़ी है ऐसा बोल बोल कर लोगों ने उससे अपनी पीछे छुपा लिया है और हम इससे अंजान जी रहे हैं कुछ लोग इस बात को समझ कर आईटी का काम छोड़ कर खेती करने आते हैं तो उन लोगों को आम जंता पागल के नाम से बुलाती है कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो क्रिशी करने वालों को अपनी बेटी नहीं देने की प्रतिक्रिया रखते हैं विदेश में पढ़े लिखे लोग भी खेती करते हैं लेकिन सिर्फ भारत ही ऐसा है यहां किसी को खेती नहीं करनी है जो अनपढ़ है वही खेती का काम मैं सिर्फ किसान और क्रिशी की तारीफ करने के लिए नहीं आया हूँ लेकिन मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ यह मितेन निकाल रहा हूँ इथेन निकाल रहा हूँ पितेन निकाल रहा हूँ किसान और क्रिशी को मिटाने के लिए एक टीम बनाई जा रही है अमीर लोगों का डायेट और गरीब लोगों की भूख दोनों अलग-अलग हैं जब आप ये समझोगे उस दिन पता चलेगा कि किसानों को राशन के दुकान का चावल खिलाना ये कितना बड़ा राश्ट्री अपराध होता है अरे मॉमा, देश-द्रोही बोलके कहीं अंदर ना करने आपको? आप डर क्यों रहे है, मैं होना अरे आप चुप रही है माराश्ट। की शुरुवात की थी वो हर्यारी आज कहीं नहीं दिखती है और नहीं वो क्रांती देखने मिलती है जनता सरकार और वेग्यानिक ये सारे लोग जब एग हो जाएंगे ना तो ही अपने देश का भला होगा जिस दिन नौजवान लोग कृषिय और राजनीदी को जब प्रोफ भगवान नहीं है अना जुब जाने वाला भी भगवान है अरे हम किसान हैं ये बात गर्व से कॉलर क्या बात है देखो बच्चो आप इंजिनियर बनिए डॉक्टर बनिए या वकील बनिए चाहो तो आप राजनीदी में भी जाईए लेकिन साथ में खेती भी कीजिए मेर है तो मानना है कि अगले ऑलिम्पिक में आप कितने मैडल लाने वाले हूँ इससे ज्यादा अगली पीड़ी में कितने लोग खेती करने वाले हैं ये बात बहुत जरूरी है और यही हमारे घर की और देश की जरूरत है मामा आपके स्पीच सुनकर मन कर रहा है कि पूरा का पूरा खज़ाना लुटा दूँ आपके उपर आपे सोने की मुद्राएं नहीं चाहिए वो पचास पैसे वाले किस बस में जाती है वो पता करके बता दे बास ये लीजे नाना जी आपके लिए गर्मा गरम सूप अरे वाँ देसी मुर्गी का सालन मच्छी का सालन केकडा जींगा फ्राय इसमें से क्या बनाना है सब कुछ बना दे अरे कुछ भी बनाओ लेकिन तुम लोग जब मेरा हाथ छोड़ोंगे तभी तो सूप प्लेंगा थैंक्स बेटा बेटा एक दिन की चुटी चाहिए थी मुझे क्या बात है इतना परिशान क्यों लग रहे हो नहीं बेटा मेरा पुता दस दिन से लापता है मुझे लगा लोट कर आजाएगा लेकिन भैलों का रिस देखकर वो लोट कर आया ही नहीं वेख से कंश आकुछ आधियों और तुम काया भी कि दूसरी जाती के लड़की से वह प्यार वियार ना करे और उस दिन चीजू कर में असyd 맛이 नहीं हो अरी ऐसा कुछ प्यातार कंशा चाए तो आठ रुपे का है पहले काप के पास बालन्स था ना अब बनाबर हो गया और चुट्टा नहीं है ऐसा मा क्याना अज के बाद कभी निए गएगा कि चुट्टा नहीं है पांच सो हजार का नोट बंद हो गया ना 50 पैसा भी बंद हो जाना चाहिए अर्थ व्यबस्था बह अच्छी पीष्टी आपने बहुत बढ़िया आप दोनों बहुत अच्छी बाते कर रहे हैं जब सब लोग मजाग उड़ा रहे थे तब ताली बजा रही थी बहुत बहुत शुक्रिया अच्छा सुनिये मैंने आपको कहीं तो देखा है कालेज में देखा था नहीं नहीं उससे भी पहले बस में नहीं नहीं उससे भी पहले किस से पहले इस पोस्टर को देखकर मैं चाओं गया था और सोच रहा था कि यह लड़की मुंबई में रहती होगी इसे एक्टिंग करती हैं क्यूं वसंद कंपणी की और ने स्वर्ना स्टोर के अनाची ने नलेथा जूलरी के अटिंग नहीं की यह आचकल का फारशन थीडेखने वाले जानते है कितनी तकलीफ होती है मिक्सिंग के लिए सही नहीं है सारे लोग वॉमिट करके शिकायत करते हैं हलो वो क्या है न कि उसमें तोड़ा पानी मिला करके अरे मामा क्या कर रहे हो कंप्लेन ऐसा था इसलिए उने बता दिया भाई हर गली में अपना मंडल होना चाहिए है सुनो घर में इतनी सारी कारे खड़ी है यह सब छोड़के लोकल बाश शेरिंग ओटो में सफर करना अच्छी बात है क्या बहुत अच्छा है मामा यह सब पापा का कमाया हुआ है जिस दिन मैं इतने पैसे कमा लूंगी ना उस इसे भी अपनी रड़की है तुझे छोड़के कहा जाएगे चिंता मत कर क्या माम मुझे पहले याद दिला देती तो मैं कल केले का पूरा गुच्छा लेकर आपने ही वाली थी लेकिन किसी काम की वज़े से भूल गया है यह सब क्या है गुड़ा तुम्हारे घर में रहती हुँ इसकी देखनी का रिवाच ठुकरा मत देना बनार से साड़ी पहन कर लड़किया कॉपी लेकर आती है आप भी मुझे उसी तरह देखना मेरी यह इच्छ है ठीक है वही पूरी करना पागल महां से मिलिया ना चलो गर पे अब इसना शर्मानी की जरूद में है आप भी पुब्लिक प्लेस में कोई ऐसे दान्त दिखाता है तू किस गाउं का है कौन है क्यों आप कौन है क्यों हो इस गाउं में पूछ के देख पता चल जाएगा तेरे नंबर दे क्यों मेरा फोन बोल बेटी मैं कोड़ी आरसु बोल रहा हूं एक जरूरी बात बता दू तुम्हारी लड़की जो है ना बस्टोप प्यार कर रही है तोड़ा समाल के रखो हमारे खांदान के लड़कियां ऐसा नहीं करती है मेरी बेटी कहा जाती क्या करती है क्यों एक यू वले जोड़ आमें हमारे धने फॉन दो बाइने जैसे बोला नौ थेन सो बार उठक बढ़क करने गा क्या क्या तू अमारी व्रादी के निजोंपर छेड़ा या कर स्टूं मेरा खार थेमने खांद़े हरे लू आ कर्टेया अगर थीन दिन भी लगे तो भी ऐसे खड़े ओकर बात कर रहे थे और गंदी-गंदी बाते करने लगे पेरा फॉन भी चिल लिया मुझसे उन्हें छोड़ना मत गुणा अब भाप कि अब कि अब अब कि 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 ऽुझ लाँ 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 कण explorer सी लाँ सुर फिल अगर किसी की मंगेतल को छेड़ोंगे तो तुम्हें छोड़ेगा क्या कि फोन कर बुला अपने विरादरी के हीरो लोगों को सहीं का क्यों बै एक लड़का और लड़की हंसकर बात करें तो इसका मतलब सिर्फ प्यार होता है और इतने चिंदा क्यों हो दो ही है हमारे घर की लड़कियों के लिए जाती बोट यही ना हम अपने बच्चों को कॉलेज भेज बेजते हैं उनके साथ पढ़ने वाले बच्चों के भरोसे वो लोग अच्छा ख्याल रखते हैं यह सारा खेल मेरे साथ खेला है जातिवाद पाठी चलाना जात के नाम पर व्यापार करने माल पालना जाती को मिटाने की बाद करके उसे इसे कहते हैं आनपढ जाब है अपने यह में अपना बाव बढ़नेarte नहीं लगा यह बात याद रखना यह कोडियार्सू उस पर भारी पड़ेगा चल जा रहे मामा सोडा बोटल के बारे में फूर डिटेल पता चल गया नाम है कनका क्या शुद्ध नाम है तो मेरी मा श्यूगामी ने मेरा नाम चाइनीज में रखा है क्या एक लवत पैसे हैं कार में चल सकती है वह इतना अधन दोने के बाद भी वह बस में चलती है क्योंकि उसे साध़गी से रहना पसंद है इसलिए मैंने उसको पसंद किया है मामा हाज क्यों रहे हो नहीं यार उस लड़की की साध़गी उसके चेहरे पर दिखाई दे रही थी मैने तो उसको डून लिया आप एक गोगल हो मा गोगल नहीं गूगल अच्छा ऐसा है क्या घर की क्लौत ही बेटी है आज के बाद कभी करना होता ससूर ऑची के घर पे है ऐसे शरी रेंट रहा है लगता है पूरा बकरा निगल गया पापा आपने कभी प्यार किया और नहीं पापापा आपको उतरने की ज़रोदी है इससे पहले रखपर बिठा कर लाते थे क्या कितने का दिया माजी पाप पेक बहुत महेंगा है पापा उस लड़की को दिखिए ना पंद्र रुपे के दो दीजिए बागी सब तो सस्ते बेच रहे हैं आप इतना महेंगा दे रही है उपर से कम दे रही है कितनी समझदरी से म इससे प्यार करेगा या शादी करेगा क्योंकि आज कल के लड़के जिससे प्यार करते उससे शादी नहीं करते और जिससे शादी करते उससे प्यार नहीं करते प्यार करके शादी करने वाला हूं फिर पूनम और चंदा उन लोगों से शादी नहीं कर सकता और शादी करने क मेरी खुशी है लेकिन कल जब यह बात घर में सब के सामने खुलेगी तो सिर्फ तेरी बहने ही नहीं तेरी मा भी पूरे घर को सर पे उढ़ा लेगी उस वक्त ये मत कहना कि मैंने पापा से पूछ कर प्यार किया है मुझे फसाना मत अरे रे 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 ऐसे चोर निगाहों से मु क्या जौमी कैसा है तू कोडियार सू जरा पुलिस टेशन आ सकते हो अरे आज शादी है सुब मोरत निकला है मंगल सुतर देना मेरा काम है बात क्या है उदे शंकर नाम के लड़की को जो तुम लोगों ने बहुत पीटा था ना किस ने दिया है गुणा सिंखम ने सर आप आओगे तो दस मिर्ट में काम खतम हो जाएगा कल नाइट राउन पे कौन गया था वौकी टॉकी कैसे कुम हो गया साब इंस्पेक्टर गुणा सिंखम जो बोल रहा है वह सब जूट है वोसके और मेरे बीच में दुश्मनी है ज अला दुलहन आ गई है भाई आ जाएंगे ना अगले दस मिर्ट में भाई वहाँ पे होंगे कोडियार्सू गुणा सिंखम ने आपके आदमी को उठा लिया है पिछले मैंने बैल की रेज चब चल रही थी तब मास्टर जी का बेटा जिस लड़की से प्यार करता था उससे बात कर रहा था कौन है तो देखो भाई हाथ मत लगाओ देखो भाई जात पात तुम अपने पास ही रखो मैं उस लड़की से प्यार करता हूं उसी से शादी करूँगा कि में उसकी राख भी नहीं देख पाया ऐसा कर दिया हूं लोगों कोडियार उसों का बैग्राउंड मत देखिए सर इसमें कर्णित मास्टर जी का बहुत नुक्सान हुआ है मैं वहाँ शादी में था और तुमने मुझे यहां बुला के फसा दिया अरे अभी जा सकते हो हूं सच में हां कितना हो सकता है है दस लाख हुँँ वीस लाख हुँँ हुँ पच्चीस लाख बात करके देखते हैं जाके बोल अरे मामला भी कर जाएगा आप खुद ही जाके बात कीजिए इंस्पेक्टर गुस्य से मारा था मर गया फायर तो नहीं हुए ना मतलब आपने उसको मारा ही आप कुबूल कर र कल कोट मेंने प्रोड्यूस करना है यह उठ उठना आज तक सौमी तुम्हारी तंखों के लिए काम कर रहा था आज पहली बार सौमी ने सरकरी तंखों के लिए काम किया है मैंने तुझे सिख्षा दी और तूने मेरे ही पोते को मार डाला नरक में सड़ेगा तू पोलिस मुद्णाबाद मंदिर में अरे मामा का लगया अरे का लगया अंदर चाय पी नहीं या था मामा मामी को पठाने के लिए इस पर पीले पानी में डखल कर मुझे मानना चाहते हो बेट कर आराम से नालो ना कल आके सो के नालूंगा अपना ही है इधर हम लोग फैंसी कॉंपटीशन में आये हैं क्या है भगवान वेंके ट्रामा पांडुरंगा गोविंदा गोविंदा ये कार्थी के नहीं है हां सोरी कार्थी के क्या मामा आपको पंचामरित लड़ू का फर्क नहीं पता है क्या अ चला गयाँ आप सिर्फ खास दिनों में ही मंदिर आते हैं या हर रोज आती है है मुझो रोज ना आपड़े गाpower क्या माय लोड मेरे मुवकिल पर आर्योप लगाया गया है लेकिन इन्हें जमानत देनी है या जेल भेजना है यह मैं तै करूंगा छात्र का खून किया इन्होंने इनके गाउं में जाने से दंगा फसाद हो सकता है इसी लिए इन्हें 200 किलोमीटर दूर स्थित मदुराई शहर के पुलिस टेशन में पहुंच कर दोनों वक्त साइन करना होगा मंजूर है मंजूर है साहब अच्छा ये बताओ सुबह के समय साइन करने के बाद रात को तुम्हारे आदमी कहां पर ठहरेंगे होटल में रूम बुक करके जानता था वो लोग सुबह साइन करने के बाद मजे से मटन पका कर दारू के साथ खाना खाकर टीवी देखेंगे फिर शाम को नीन लेने के बाद नहा धोकर साइन करने पहुँच जाएंगे और उसके कुछ देर बाद नाइट शो की फिल्म देखने चले जाएंगे मैं ये सब नहीं होने दूंगा ये कोई साधानन हत्या नहीं है एक छात्र की हत्या है अच्छा तुम्हें तिरूपती कुंड तालाब पता है क्या और ग्रेव का पेड पता है पता है वो क्या करता है ये भी पता है जमीन के पानी को खीच लेता है वो पेड तालाब को चारों तरफ से घेरे हुए तुम्हें काम करना है तुम्हें हर दिन साइन करने के बाद सी क्या भाई इतनी जल्दी दर्वाजा बंद किये भी ना बैठे हो बंद मत कर जेल में भी ऐसा ही खुला रहेगा इसी तरह रहने दे बात्रूम में पानी मट डाल किशाप की बद्वू से मुझे उल्टी होनी चाहिए पूरे दिमाग को उखाड़ कर फेगने जैसा महसूस होना चाहिए मेरे खुद के गाउं में कदम रखने से रोग दिया ना मैं किसी भी आयोजन में शामील नहों सकूँ ऐसा कर दिया उसने भाई ओपर बैठिये ना जेल में चाय नहीं देते हैं रे बेवकूफ जमीन पर बैठना है और जमीन पर ही सोना है मेरे खाने के लिए अलमुनियम की ठाली लेके आ ऐसे ही जेल में देते हैं जेल से बाहर आ गयो जेल की बात मत करो भाई जाओंगा मैं वापस जाओंगा उस गुडा सिंगम को मार के जेल जाओंगा तब तक ऐसे ही रहूंगा बत्तियां बुझ्छतों मुझे नींद नहीं आती है बहुत घना जंगल है तो अपना मूँ बंद रख क्या है कुछ नहीं तुम मुझसे प्यार कर रहे हो या फॉलो कर रहे हो प्रीज प्यार ही करता हूं फॉलो कर रहे हो अगर हिम्मत है तो मेरी आखों में देखकर अपनी राइट हैंड को लेफ्ट हार्ट पर रखकर मैं तुमसे प्यार करता हूं ऐसा कहकर दिखाओं हाँ गलत नहीं है गलत नहीं है बूरी होने के बाद में प्यार करूंगा यहीं मेरी इच्छा है अब मुझसे शादी करेंगी मैं बहुत खुछ रखूँगा जगड़ा करूँगा इतने दिन शादी क्यों नहीं किया ऐसा फील करूँगा और तुम भी शादी के बाद मेरे साथ बहुत खुछ रहोगी कसम से कहता हूँ कि यहीं अपना घर है मैं चाहूं कि अरे कोई देख लेगा आजाओ कि वह वहाँ पर जो दिख रहा है न वहीं अपना खेट है कुपसूरत है वहाँ तक कि मुझे कुट्टे की तरह इधर उधर भगा कर उस पेड़ को कटवा रहा है और उधर वो मेरी बहन की बेटी से लव कर रहा है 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 आज तक जो भूला नहीं सकते वैसा हाथसा और ना भूलने वाली भ्यानक मौत अपने राज्य में कहां हुई है ये बताओ बहुत है बाई नागर कोईल में बहुत बड़े गुंडे हैं ब्यासर वाड़ी के मेले में दो टिमों के भी चाहड़ा हो गया भाई इन सबसे भी बड़ा बहुत बड़ा पूरा शहर इसके बारे में बात करें ऐसी मौत गुड़ा सिंगम की होनी चाहिए हालो बोलो ना हमेशा हंसते रहते हो ऐसे लगता है फोटो के च्वाने के लिए खाड़े हो तो क्यों पसंद नहीं है घ्या हम इसके लिए भी अस होगे अहां और गया इसलिए मैं तुम्हें पसंद करती हूं ठीक है हमें माम सामने बच्च यह आये मामा बच्च आये बच्च आये भगा खगा गडा जल्दी अहलो निकाल जल्दी कि आज के बाद रहा होश चीर रहने लूग पैठे अरे मुझे कुछ नहीं को आपा मौछ इस पर में आया है उस पर विल्ले HER ही है तो चुपकर मौछ उस पेर में है तो दर्द यहां पर हो सकता है सुनो भागवान साले साहब को कुछ नहीं हुआ कभी मेरा तो इकना खयाल रखना नहीं है क्या सफारी काड़ी को बीच रोड पे खड़ी कड़के रखा है साइड में करो ना कर देता हो ना देशी मुर्गी का सूप बना है बहुत अच्छा बना है थोड़ा सा पियोगे अरे हाथी का पैर नहीं मिला क्या नहीं चाहिए अरे बाप्रे चोट मुझे लगी है तेल का मसाज उसे हो रहा है इस दर्द से जादा वो देखकर दर्द हो रहा है जो वहां पर चल रहा है मैंन हो रहा किया अब तु क्यों रहा है कुछ भी नहीं हुआ है गोई लॅ है grammatष फोने से ना आपके जबानी काफी रोकने के लिए ऑन को प Ama करो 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 है पती को विगहारने वाली यह हैं नाना आप नशा करते नहीं करते है क्या हर किसी को कोई-स नशा होता है मुझे तो अपने परिवार का नशा है तब ठीक है घुणा को इसकी आदत नहीं है जिल पूंच बूछा ठीक है अब चलो सब लोग बाहर बैटकर खाना खाते हैं आपके लिए भी बनाओ क्या रुक जाओ मैं भी आती हूं मैं गुड़ा के पास बैच में किल कॉलेज की फीस भरनी है बूलना मत वह सब बढ़ने वालों के लिए भरते हैं तुम्हारे जैसे फेस्बुक अपडेट करने वालों के लिए रहे हैं बूटकर आट यहां भी वहां जब लोग यहां देखो स्वामी सब रुच जये यह मारी मता काली मता जरूरी कोहले ना बात कर गया तो वेटा चाना कर जाओ नो गुड़ा कल के ले के बीच बुने ना इसले ऑफिसर बुला रहे होंगे हेलो बोलो कहां हूँ और तुम कैसे हो ठीक हूँ बस मामूली सी मोच है मैं तुमने अभी देखना चाहती हूँ आओगे क्या अरे बाव परे यह नहीं हो सकता दीदी जीजा जी सब लोग देखने आए हैं भाई को कुछ हुआ तो सब लोग देखने के लिए आ गए हमारे बी अरे बावरे ऐसा सोचने से भी डर लगता है तुम्हें बोलना ही होगा क्यों मेरे चोटे मामा ने पापा को सब कुछ बता दिया है क्या कह रही हो फिर पापा ने मुझसे कुछ पूछा तो नहीं हम खोदी सामने से बता देंगे यहीं उनकी इज़ट होगी एक किसान को अपनी बेटी देने के लिए आप इतना सोच रहे हो बढ़े लिखे और पैसे वाले होते हैं उनको देखकर जलने का जमाना चला गया है सर अब तो जल्दी ही किसानों को देखकर जलने का समय आने वाला है पढ़ाई करके फॉरण जाकर एक लाग रुपे कमाने वाले लड़के से अच्छा तो अपने गाउं में किसान का काम करके दस जार महिना कमाने वाले को मुझे इज़ट देना आता है देखो समस्य अभी कृषिग नहीं है वैसे तुमने अपने पापा को सब बता तो दिया है न पापा को लड़की दिखाने के बाद ही मैंने प्यार करना शुरू किया ये तिल्ले नाइकम की बेटी उन्हें पता है ये क्या निया चक्कर है देखो मुझे कोई अतराज नहीं है मुझे पता है कि तुम्हारा परिवार बहुत बढ़ा है तुम अपने परिवार से बात करो उन्हें कोई अतराज नहों तो रिष्टे के ठीक लें अभी उठा लो अब आपको नोड़ना है हम लोग पी लेते हैं ठीक है मैं आता हूँ चलता हूँ बेटे वापस आओगे अपने बाप की जैसे ही करोगे मैं समझा नहीं अगर मेरे घर पे लक्षमी आई तो फिर मैं यहां जरूर आऊंगा वो मेरी बेहन थी बोल कर गए थे लेकिन वापस नहीं आये बेटी पैदा होगी तो आएंगे बोला था न अभित लड़का पैदा करके फेज दाए ना आऊंगा पक्का आऊंगा ससुर जी कारत मारना यह फैसला कर लिया ऐए उस तरफ से जाओगे तो गांव 10-9-3 और इस तरफ से जाओगे तो कआओं साथ किल below दूर है इस तरह हम लोग तुझे आज मारने वाले इधर जंगली जानवर बहुत है वो तुझे खा लेंगे इसी लिए हमने इस जगे को सेलेक्ट किया है अगर मैंने मारा तो ये सारे जंगली मरने जाएंगे बेचारे क्या कर सकते हैं रूचा एक तर्की बताता हूं तुझे मामा अगर मैं इनके हाथ लगया तो ये मेरे साथ बहुत इंजोई करेंगे तुम क्यों इतना डर रहा है तो बहुत ही भादूर है ना क्या भादूर हूं चुआ हूं मैं तो आवाज सुनते फुदक फुदक करके भाग जाता हूं मैं देख भाई भाई भादूरी दिखाने बहादूर नहीं होता है जो अपनी कमजोरी नहीं दिखाता है ना वह बहादूर होता है तो मैं बहादूर हो क्या है क्या रे फट्म हो गया हाँ फोन पर ही रो उसकी चीक सुनते ही आपको जमानत मिल जाएगी तुम लोग सिर्फ उसका हाथ पैर तोड़ना बाकी मैं आके करूँगा थीक है भाई है अलो है डिया होस्पिटल है कि यहां गुड़ जंगल में बहुत बड़ा एक्सिरेंट हो गया है काफी बड़ा एक्सिरेंट हो गया है सर यहां पर कुछ 15 लोग मार खाकर जखमी पड़े हुए हैं सर हां जल्दी आ जाए ना सर उसमें से एक पील उसमें से जो काला शट पेना हुआ है ना उसका हाथ टूटकर है लेफ्ट हाथ वह बहुत तडब रहा है सर एक अबुलेंस काफी नहीं होगी क्योंकि सारे लोग जंगली भैस की तरह लगते हैं यहां अपर है अगर तीन अमिलेंस भेजेंगे ना तो सब को उठाकर ले जा अब ही मैं मारूंगा और तू भी मारेगा ओके दिशा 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 तारे तू दो दो ओड़ा तो मामा आइसा मारो कि उसके दोनों कान के पड़े पड़ जा मामा और भी में नियु कंदें कि युिद युदा दुखना मही कि pops प्रिलस से रंच्छ क्या दोका आटकेौत नार्णि का दोमटन परेख और प्लिजुआ कैस फ्लिभी और्क नुटो ऐसे रहां अ एजिए है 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 क्या हुआ तू लाइन पे गया आरोपी कहा है जमानत मिली या नहीं मिले जमानत ना मिले ऐसी दुआ कर जमानत मिल जाए दुआ करूंगा अगर मिल गई ना मर्द है तो सामने या भाग गए ना इस शादी पर रोकने के बारे में सोचा ना तो उन सबका हाश्र यही होगा अपने परिवार का कोई हुआ तो चाहे कोई भी ओ घर में दो दो लड़किया है फिर भी तु बाहर की लड़कि से शादी करेगा देखाँ ना बेटा घर में समस्या हो गई ना पापा अब मैं इसमें क्या कर सकता हूं देख बेटा अगर उन लोगों के सामने गड़गडा नहीं सकता अगर किसी ने भी मना किया न तो मैं राजी नहीं होंगा अगर किसी ने भी मना किया न तो हम जित से कहें कि उससे शादी करनी होगी उसके लिए तु राजी है ना सबको मनाना मेरी जिम्मेदारी है पापा आप अक्सर कहते हैं कि सबके साथ आपको एक फोटो निकल ले हैं यह जरूर होगा पपा उसके बाद कंप्रुमाइज होगा ना तो सब कुछ ठीक हो जाएगा इसमें कम से कम तीन साल लगेगा एक लोटार बेट सीट ले करके हर घर में जाके पंचाद करेंगे ना तब यह समस्या का समधान होगा तो इसे डरा क्यों रहा है वे डरा नहीं रहा हूं मामा इट्स प्र कुल रड़ चंडी है वह मैं एकदम चंबल की डाकू एक्शन किंग और तीसरी समयुक्ता आसूं की नीद आसूं ही उसके हथियार है वो उसके जरिये सब कुछ हासिल कर लेती है तुम्हारे अंदर से भी शर्म इमान दया कुछ है या नहीं अगा नहीं क्यों तुम से इन सब की एडमिन है वो किसी चीज को सब लोग अच्छा इंगे टो यह अकिला अच्छा नहींकरती है और शेकिस चीज को बुरा मानrier बेंगी पादमाविती बहुत प्यार करती है वो स्रिफ अपनी बच्ची के लिए जीरही से अगर उस बच्ची को कुछ हो गया ना क्योंकि सरकारी वकील इस मामले में सफाई नहीं पेश कर पाए इसी लिए ये अदालत तुम्हें जमानत देने का फैसला सुनाती है कि इन सबसे अगर हम डर जाएंगे तो आम इंसान बन जाएंगे यार चल देख लेंगे हुआ हुआ है क disguise क्या हुआ है हाँ है कि ещё क्या इसे क निएख उच्पर और गला कर एक तरफ वाहां पार और एक तरफ महाभारत को संभालना हो अभी तो शुरुवात है मामा, आर्डर के हिसाब से पहले मेरे घर गाड़ी लेकर चलो, वहाँ से शुरू करते है अरे वो क्या कोई सत्यागिरा करके यहां पर आया है चल अंदर जा तुम लोग को शर्म नहीं है क्या चलो जाओ यहांसे क्या जी हमारी विरादरी के लड़ने वाले को ऐसे बोले है अरे भाई तो किसके सामने बोल रहे पता है वो मेरे मामा है उनको हक है मुझे डाटने का है जा तुम लोग मैं इसे भी करूंगे यहांसे निकल जा अपनी शकल दिखाने की जुरूत नहीं है इसे बोल दे यहांसे चला जाए है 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 अलो कॉन क्या मैं तिरी दी दी बोल रहे हूं दी बोलो दी चार पाच लोग मिलकर तेरे चीजा ची को मार रहे हैं तो अधिक या भी आ रहा हूं है कार्च लगा मा मैं हुर'm तो पགचा थो चिलाने लगते कोंसी दी पूछँंगा तो जांते मारेगी आगर तेरी माह होती तो तatre फूंड करती न चलुआ है दूसरी दी दिर में से पकड़ों कि दूसरी ही होगी करक्ट में ने सबसे मार अखाने माद भाई मोसा है सब उसी को पीछते हैं अधर एसमें मेरे मारो मारो ठीक ठीक है क्या मौसा हमेशा मारे अधर में काफी नहीं पर दो तो नहीं मार रहे हैं अगर जगड़ा होता तो तुझे फोन करके क्यों बुलाती मैं काफी नहीं है कुछ रिष्टेदारों की बिजन को लेकर जगड़ा हो रहा है तो तेरी जीजाजी सुलजाने के पूशिश कर रहे हैं मार खाने वाला पहाप है क्या अभी बहुता हूँ अब देसी खाना और अदर मेरा बाब मार कह रहा है तुझे खाने की पड़ी मोटी कहींगे आपकर बताता ओ अरे जल्दी चलो मामा क्या कर रहे हो बैटने तौण अब हद लगा के दिखाएने, सोचना है कि दुशने वाला कोई नहीं है, यह लोगों का बाप आ गया है कोई भी मेरे जीजाजी पर हाथ उड़ाएगा ना, तो उसके टुकड़ा टुकड़ा कर दूँगा, क्या हुआ था खोड़े अरसु जमानत पर बाहर आ गया ना, तो यह लोग मेरा बैनर हटा कर उसका बैनर लगा रहे थे, तुमने नए नंबर से फोन क्यों किया था, अरे मेरे फोन में बालेंस नहीं था, इन में से किसी का फो त्वारी है तो अच्छा अच्छा वैसे लड़की का क्या है कि आ कि 靠 अपने करने मेटा है कान करवा कौन है वो प्यार करता हूँ उनका भी बगाद परीवार है तो ऑब अमीर है प्यार करता तो है तब मैं सोच रही थी कि कि पहचानだ लड़की से शादी करता तो अच्छा रहता ना मैंने तुछ से यह सब कहा ऐसा किसी से भी कहना मैं था थन्यवाद जी जाजी ठीक है अभी तक मेरी बात खत्म नहीं हुई है बोलिए ना जी जाजी मेरी सिर्फ तीन ही कंडिशन है पहला नेम्स श्रीमान तामर मलालन सेंडियार बी ए पत्रिका में पहला ना मेरा आना चाहिए और अक्षर बड़े और शांदार डबल कलर में है नेम्स में मुझे कोई बेज़ती नहीं चाहिए ठीक है जी जाजी दूसरा अभी नहीं बताओंगा वरना तुम लोग टेंशन में आ जाओगे तीसरा रेशम की धोती और साथ में कुर्ता और पांच तोला सोना किसको बेचके तू अपना मूँ बंद रख गुणा सिंगम क मूँ गुण चाहिए अगर वो आएगा तो के यहले करें हां कि आप दोनों भाई मन से गिले शिकव पापा की यहीं इच्छा है किलته मिटा दे कभी यह हो ही做 Woah जुपकर जाए यहां से मैंने उसको अपने कंदे पर उठाकर पाला था मोँ जाएदात की लालच में बड़े लोगों के सामने मुझे बेज़द करके कोट लेकर चला गया कहा कोट में अंडरलाइन उसकी ऐसी नियत की वज़े से ही भगवान ने उसे बच्चे का सुख भी नहीं दिया जी जा जी कब तक ऐसे ही रहेंगे हजारों के भीड की बजा है अगर अपना भाई साथ तो खुशी अलग होती है जब तक मैं जिन्दा हूं न यह मुम्किन नहीं है शायद रिष्टेदार की जरूत ना पड़े लेकिन जब मौत होती है तो इंसान की आखरी च्छा यही होती है न कि अर्थी को कंधा देने वाल अपना हो और जायदा तो हम मर जाएंगे तो उसक से खामोश बैठी हुई हो बती सिर्फ बोलता जा रहे है और तुम पहाड की तरह निगल कर बैठी हुई हो चलो जाने तो तुम लोग ऐसे ही रहोगे मामा देवी आ गए है तुम मुझे ऐसे चोड़ के कहां जा रहे हो तुम है अब तक आप MLA बनकर संसाद में बैठ चुके होते लेकिन उस गुणा सिंगम ने आपको चौराए पर बिठा दिया उसे छोड़ना मत कैसा है तो मैं ठीक हूं भाई आप नहीं आये तो मैंने शादी कैंसल कर दी मेरी शादी आपकी मौझूदगी में होगी अगले मैंने चार तारीक को शादी है आप जरूर आईएगा कार्ट फिर से प्रिंट होने को दिये हैं तुम लोग जाके खाना खालो आप लोग जाई तरी वफदारी से मैं बहुत खुश हूं लेकिन अगले छे महने तक मैं कुछ कर नहीं सकता समानत मिल गई आगे प्रॉब्लम नहीं होगी भाई समानत तो उसकी मिलिये जो मैंने किया ही नहीं लेकिन अब मैं किसी को खून करके जेल जाने वाला हूं भाई तो फिक्र मत कर तुश्यों मोरत में शादी कर ले जब तक आप बाहर नहीं आएंगे न मैं शादी नहीं करने वाला जिस दिन आप आएंगे उसी दिन मैं शादी करूंगा भाई गोना सिंगहम को टुकडे टुकडे करके उसकी बहन के बारें पता लगा आजाओ मेरे लाल मेरे काले तुम दोनों आने वाले थे ना इसलिए देखो मैंने मुर्गी बनाई है आपका ये प्यार दिदी आपके इस प्यार नहीं मुझे बांद कर रखाया बहुत अच्छे खुश्बू आ रही है लाओ दो क्यों मेरा मुह नहीं है क्या खाने के गुक्त खुश्कबरी बता हूं इससे पहले मैं थोड़ा खागा देता हूं ऑ पमजे चीनारन वाली हो और मैं आपको शादी का खाना किलाऊंगा तो शादी कर बच्चे कर और बच्चों को मुझे दे और मैं अपने हाथ chance से पालोंगी में तेरे बाच्चों का अभी हाँ पर लट्रिंग बिशाब की बात अच्छा लड़की कौन है कनका फिर चंदा हमने तो सुचा था कि तो चंदा से शादी करेगा किसी से दिल लगा लिया गलत नहीं है आशिरवाद दे दो अच्छा तुम हो जी जा जी कैसे हो मैं तो अच्छा हूं सुनने में आया है कि तुम शादी करने वाले हो कहां कर रहे हो उसी बेवकूफ की बेटी से कर रहे हो जानता था मैं तू ऐसी हरकत करेगा उसने मुझे शादी में आने से मना किया होगा ना खाना खाले सीना ठोक के बोला होगा कि उसने मुझे पाल पोस्क्र बढ़ा किया है एक नंबर का फालतूर आदमी है हमेशा मेरे खिलाब बोलता रहता है वो शादी करवाने के लिए पांच तोला सोना भी मांगा होगा वैसे इतना सोना देना नहीं चाहिए तीन तोला काफी ह मेरी बात सुनो वह आदमी शादी में नहीं आना चाहिए बस मैं कुछ और नहीं चाहिए अगर बुलाना हो तो इन दोनों को ना बुलाओं क्या बात है इच की आ रही है दोनों भाई जायदात के लिए जगड़ा करने यह अच्छी बात नहीं है ना जीज़ा जी आप दोन आप लोग ने मामा की बेज़िती कर दीना मैं भी नहीं खाना खाऊंगा मटन ठीक से नहीं पकाया बहुत बुल्स सभी हूं मैं अरे मामा यह लोग ऐसे हैं तो जिर माउन ने लड़कियों को जरुम दिया वह क्या करेंगी मामा पलोस का एगा रहा है कैसी हो मैं ठीक हूँ तुझे क्या करना है तुम लोग तो खुश हो ना भाई साब कहां पर है गए होंगे कहीं रोजी रोटी की तलाश में एई ऐसे दर्वाजे के पीछे बैठकर आंसू बहाएगी तो चपल से मारूंगी एठा मुझे आपसे बात कहनी है हां सुना मैंने खोश रहो वो भी वहाँ अच्छी लड़की है आप देखोगी तो आपको भी पसंद आएगी आप सब आओगे तभी तो शादी होगी ना मैं कैसे आ सकती है ए सुन अगर तुझे जहर वगेरा पीना होना तो दर्वाजा खोल कर पीना परना मर क अगर मैंने कुछ उल्टा सिदा के दिया तो सब लोग मुझे ही बुरा कहेंगे तो दर्वाजा खोलो चंदा जब से पैदा हुई है चितना अपने बाप का नाम नहीं लिया होगा उससे ज्यादा तेरा नाम लिया है उसने तुम पढ़ी लड़की हो तो मैं खुद बताना चाहिए कि अच्छा बुरा क्या है अच्छा मुझे तुमसे बात करनी है दर्वाजा खोलो ना मैं तुम्हे नापसंद नहीं करता तुम एक बात बताओंगा तो तुम खुद समझ जाओगी खोलो दर्वाजा ठीक है मेरा चेहरा देखने की जरूरत नहीं है एक्जाम फीस इस गर में पूटियों नहीं आ रही है मैं क्यों इस घर में बहु बनकर आई मेरी किसमत ही पूटिया आ रहे नहीं उठाऊंगा तू कर यह कौन से नंबर है अलो कौन है अलो जुजा जी मैं साला बात कर रहा हूं हमारे राज में जिनकी शुब मूरत में शादी होती हूं जी जाजी गुणा सिंगम बोल रहा हूं तो अच्छा आप कहा हो अभी क्या बात है बोलना शादी के बार में मुझे तुझे जब करना उस दिन कर ले ना और मैं शादी अटेंड नहीं करने वाला अब तक तारिक पक्की नहीं हुए उस दिन आप कैसे बीजी हो सकते हो पांच मिनिट हो जाओ मैं बस अभी आ रहा हूँ आप ठीक ठीक आज़ा है कि अलो जी जाजी बस टेंड पर आगया हूं कहां पर हो आप अपनी मर्जी से अपने टाइम पर आएगा तो कैसे चलेगा जी जाजी बस निकल गई क्या बस नहीं निकली और नहीं मैं काशी गया अब नहीं गया पूरा परिवार बिखरा पड़ा है मैं काशी जाके क्या करूंगा अचा अभी कहां हो ची जाजी इबी आफिस में कनेक्शन पूछा दे बिना ये लोग घसीट जा रहें कनेक्शन दे रहें यहां मैं जहर खाके मर्ज़ां यह कहने के लिए मैं यहां आया गवर्मेंट ऑफिसर किसानों को बेवकुफ समझते हैं आप रुकिया में आभी आता हूं जिसकी सरकार बनती है वह बस गड़्धा खुदने के लिए लग जाते हैं अब नहीं उठाउं अफोन कर रहां हों वह उठा नहीं रहें यार गाड़ी भी कहीं नहीं दिख रही है उनकी अहीं हमेरी मेरी जान है क्या हुआ मेरे कले में इतना आसान क्या मैं नियुति लाना इसलिए इसलिए तुम्हें इतनी मुसिबच छरा हूं अरे मामा उनी का फोन आ रहा है अधा मत उठा बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है ना जानू अरे फोन तो उठा आपनी जादी के चकर में तु मेरे घर से महीत इतिका लेगा याप क्या बात कर रहे हो पेरी बीवी ने जहर पी लिया है बड़े होस्पिटल लेके जा रहे है अगर उसे कुछ हो गया ना तो मैं किसी को छोड़ने वाला नहीं क्या हुआ ममा उसमें जहर पी लिया यार अरे पाप रे तुम्हें नहीं करवाना है मुझे बर्श चाहिए बड़ा मर जाओंगी इसको देखकर लगता है नहीं किसने जहर पी है क्या दिधि जहर क्यों पी लिया अरे आप ट्रीटमेंट कीजे ना मैं क्यों जहर पीऊंगी जिसको तुमने शॉदी कर करने का सपना दिखाया था वो जहर पीकर अंदर पड़ी है तू पागल है क्यों किया तुने ऐसा पढ़े लिखे लोग सुसाइड करने पर तुलेवे हैं यही सिखाया जाते हैं तुम लोगों को एक जापड़ दूँगा सार इसका ट्रीटमेंट करो वो जो बैठी है वो फरस्टेट दे दिया मैंने एक कामकर तू इससे शादी करेगा इसा वचन दे मुझे क्योंकि अब मैं इसे सम्हाल नहीं सकती वरना यहीं पर मरने दे इस लड़की को अरे पागल हो गई हो उम्रा में बड़ी हो यह देखूंगा भी नहीं शादी की बात करने का समय है क्या लड़की से मैं तूम्हें समझ में नहीं आया ना थीक है उस लड़की से बात करके मैं तुम से शादी कर लेता हूं कॉन सारूं मैं सोचा कि तुरे से एर्पिया लेकिन तुरे तुमेरी इकलादे वारिस कुई यह नहीं नहीं रहेगा अखबार वालों को पुला पुलिस मैं वचन देता हूं तो अभी अभी क्या भी उसे वचन दे यह बच जाएगी है यह है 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 यह है नादा जी को हाट अटेक आया है बहुत सीरियस है वह बात कर रहा है जल्दी जल्दी नादा कर ट्रीटमेंट ले लेना जो भी यह बाद में देखेंगे हैं अरे मामा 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 रुको रुको उनको कुछ नहीं हुआ है अरे वो ठीक है मैंने जूट बोला था आ मामा, पती ने फोन करके बोला, कि उसकी बीवी ने जहर का लिया है, आकर देखते हैं तो उसकी बेटी लेटी हुई है, अरे उसकी माने जान मुझकर उसे जहर पिलाई होगी, ताकि वो तुमसे वचल ले सके, उसका क्या होगा तुम जिससे प्यार करते हो, देधी नाटक कर स मामा, ऐसी बाते क्यों करते हो? कौन है बिलाइन करा है? कौन है जो चुपके से सुन रहा है? कनका है मामा जी, चुपके से नहीं सुन रही है, मामा इस शादे के लिए कि इतनी तकलिफ उठा रहा है, यह बात मैंने उसे बता दी थी, उस दड़की ने कहा थे, मुझे सब हुआओओब कि मुझे तलक दे दीज्यें ये कैसी बाते कर रही है तू मुझे तलाग दे दीजिये साट साल के हो गए अब आपको तलाग की क्या जरूरत है लोग आपे हसेंगे नहीं क्या क्यों पचास साल की उमर में बेटे के लिए घूम रहे थे तब लोग नहीं हुसे तो कैसी बाते कर रही है तेरी जबान कटके गेर जाए बस कीजी मा इस घर में बहुत जीलिया मैंने ब पहुचा रहे हो तुम्हारे पापा दूसरे के घर में जाने वाले थे इसलिए तुम्हारी मा ने मुझसे मेरी पसंद नापसंद जाने बिना ही इनसे शादी करवा दी अपनी ज्छाओं का गलाग उटकर इनके साथ चली आई आज तक अपनी पूरी जिंदगी मैंने बस इ जाहा था कि चहाँ उसकी शादी हो रही है उस परिवार के लोग अच्छे नहीं है, मैं बहुत गिर गिर अए लेकिन अच्छा परिवार है अच्छा घर है कहेकर उसकी शादी करवा दी गई और शादी के दो साल बाद ही उस शराभी ने उसका मंगल सुत्रचीण लिया, उ ने कभी नहीं सोचा काम वाली को पैसे ना देने पड़े इसलिए मेरी नातिन को इस घर की नोकरानी बना कर रख दिया यहीं ना बस बहुत हो गया आज के बाद मैं अपनी बेटी और नातिन को पुद ही सबाल लोगी मा रुजाओ मा कहा जाने दो से मेरी बात तो आप से मुझे बात करनी है ना कला हूँ क्या हाँ आज ही मिलेंगे तो अच्छा रहेगा चीज़ आता हूं आए नमस्ते बेटी यह क्या घर आए मैमान का स्वागित करना चाहिए गुस्य मैं नहीं जाना चाहिए आओ बेटा काफी लेकर आओ ठीक है देखो बेटा यह मेरी बहन है नमस्ते आपके पिता से शादी होने वाली थी आपके खांदान में लड़की नहीं देना इसलिए जगड़ा कर रही है वह सब तो छोड़ो मेरे खांदान में शादी चित्रा और पूर्णिमा मूरत में होती है तो यह शादी भी उसी मूरत में हो तो अच्छा है यह क्यों बोल रहा हूं उसके पीसे वज़े हैं मुझे पता चला है कि तुमारे घर में बहुत बड़ी प्र सब लोग यहां पर क्यों है उसे किसी और से शादी करने के लिए छोड़ देंगे क्या हां सब्रामत वही तेरे गले में मंगल शुत्र डालेगा और इसे कोई नहीं बदल सकता आप लोग अपने आपको वही तेरा पती है पती है कह करकर बड़ा किया और अब जले पर मैंने किसी के वीबू से उसकी बात सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा मानिक राओ की बेटी आखिर भला जहर कैसे पी सकती है आपको हाट अड़क आया यह जूट बोलकर वहां जाकर चित्रा पोणी वहां में शादी की तारिक पक्की करके आए यह बेसकती है मैं क् क्यों सिंदा रहूं मैं चलो आप लोग निकलो हम तीनों के मरने के लिए कुवे में पानी घतम हो गया है पानी नहीं तो क्या हुआ हुआ यह बता टाइम क्या हुआ है दस बजे पकड़ा किया तो फिर बारा दो गंटे अंदर यहां बीड़ समय हो जागी सरकस दिखानी है सर कैसी दिखाएंगे अभी देखते जा जीजा जी जीजा जी अरे इसकी बेटी हॉस्पिटल में थी ना तब खरीद लिया होगा शहर में दुकान ढूंड़ना कोई बड़ी बात थोड़ी ना है पर पता नहीं इसे कैसे मिल जाता है समझ में नहीं आता यह तो आपकी प्र अब बात में फोन करता हूं यह बुद्धिवान का पति मेंशा बिजी रहता है पता नहीं क्या दिखाना चाहता है हमें वी यह लिमिटेट एडिशन काम नहीं करें तो पैसे कहां से मिलेगा इंगोदेश बहुत सालों से मेरे दिल में जो बाते हैं वह बोल कर मर जाऊं क्य सफारी सूट को उतार दे मुझसे बरदास्ति हो रहा जब मैं मर जाऊंगा तो मेरी मयत में धूती कुर्ते में आएगा कि नहीं आएगा बोल जाए बार बार एक ही बात कर रहे हैं अब अंदर जाए ना तो मैं थोबला तोड़ कर रहूंगा मुझे लगता है यह फिर से मैं यहीं पर मर जाते हैं तेरी जेब में जितने पर सब्सक्राइब मर जाएंगे तो अरे जाओ पानी लेंगरा चोड़िए अरे अरे जाओ यहां से पहले भाब भावाल है शीव गामी है जो हमारे घर पर आकर हम पर राज करने वाली है अरे रुके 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 आपके परिवार में इस से शादी करो उस से शादी करो दो हिस्से में बठ गया है ना देखिए यही आप लोग की प्राबलम है परिवार में राजनीती नहीं होनी चाहिए राजनीती में परिवार हो सकता है वो चाहे किसी भी लड़की से से शादी कर ले पर वह सोड़ा वाली इस घर में नहीं हमारा भाई है हमारे घर में शादी करनी पड़ेगी हाँ बिलकुल कि यह तो फूट गया कि चाली साइबा इतना यह बचाए क्या भुक खड कहीं का कैसे ठूस रहा थो तो उस गुड़ा सिंगहम से प्यार करती है क्या लड़कों ने बताया मैंने विश्वास नहीं किया हां मामा विश्वास कीजिए मैं सच कह रही हूं सुन मैं उसे बिलकुल पसंद नहीं करता हूं हां मैं उसे बहुत पसंद करती हूं तो उससे प्यार मत कर यह तेरे लिए भ कि पहले उसके घमंड को मारना होगा उसके बाद उसकी जैदाद को फिर उसको मारूंगा उसके नाराज हो क्या ऐसा कुछ नहीं है अकेला पर महसूस हो रहा है कि आवाज से लग रहा है कि तुम्हारा मूड खराब है अरे बापरे मेरी आवाज संकर पता कर लोगी कि मैं किस मूड में हूं तुम्हारी आखों को देख कर समझ सकती हूं कि तुम किस मूड में हो मुझे अभी तुम से मिलना है ऐसा है क्या अच्छा अपनी आखे बंद करो अपने रूम में सारा काम खत्म करके तुम मेरे लिए वेट कर रहे हो फ्रेश होकर तुम्हारी मन पसंद पिंक नाइटी पहन कर तुम्हारी करीब सोकर तुम्हें कस के पकड़कर तुम्हारी माथे को चूम लिया फिर तुम्हारी आखों को और फिर तुम्हारे होटों को गस के चूम लिया मेरी शोना तुम्हें चल्दी घर पर लाकर साड़ी पैना कर सिंदुर लगा कर तुम्हें पीवी के रूप में देखना चाहता हूं मालेक हमारे केले के सारे पेडों को नश्ट कर दिया सब कुछ बर्बास कर दिया उन लोगों ने हमारे तुरह पैलना को किसरे मार डाला तुम्हेण है चल्दातों ने व्युदै लोगें उन्हाOrभ का डूलाए कुलाग्य के अड़िया तुम्हें कर दियाते के श् presents जमार हमारे तोरों कर दर हुआते को किसी रह ता बहुत बुरा हुआ मारे केप जाड़ के हमारी पैल को मार दिया हैं अच्छा नहीं हो आई है कि मुझे वहां पर देखने दो अर रुख जा हुआ मेरे असल्य कर जोड़ों को पार दिया जाने हुआ मालिक बैलों को खेतों में दफना दिया है देखे मालिक पहले ये कितने खूबसूरत लगते थे अब चारों तरफ सन्नाटा हो गया है बाई साहब पाँच हजार केले के पेंटो प्यारे प्यारे बैल इतना सब कुछ खत्म हो जाने के बाद चाहे जितना बड़ा आदमी हो दुख तो होता ही है क्या सर घर में इतना बड़ा मातम चाया है परिवार वाले आये नहीं किसी ने अलग कर दिया क्या गुणा सिंगा मातम है क्या नदी के किनारे बेड कटवाने में तेरा हथ था न और हो सकता है उसी गुस्से में मेरे लड़के ने तुम्हारे केले के पेम और बैलो को अब यह जदा नहीं चोड़ूँगा हमें अधरा तुना परवात कजरे की कोशिक किये आउंको जदा नहीं चोड़ूँगा चोड़ू मुझे है ज़्टो बीचे लिए चोड़ू मुझे पूरे परिवार को मिटा दूंगा बेटे को अंदर लेकर जाओ मैं छोड़ूंगा रही चलो कि यह लेगा जाड़ क्या चीज है रहे भाई ने बोलाओ तो आध्मियों काट डालता मैं हमेशा आपकी मदद करूँगा आपको किसी भी चीज की जरूरत हो तो बेही चक मांग सकते हैं उसने सिर्फ अच्छा इंसान होने का ढोंग किया था उसको अच्छी तरह सबक सिखाना होगा आपकी बेटी की शादी उससे नहीं हुई इसलिए दुखी मत हो ये मैं कर लूँगा उससे शाहिए अगर आपको यतराज ना हो तो जरा इन्हें समझाओ क्या सोच रहे हैं साडू भाई ये खुद हात मांग रहे हैं जब ये खुद आए हैं तो इतना सोचने की जरूरत नहीं है वैसे भी ओ गुणा सिंगम बहुत हैंकारी है आपकी मर्जी जैसा चाव ऐसा ही होगा अरे हां कहा दिया इन्होंने जोड़ दे जोड़ दे जोड़ दो रहा है दीदी माँ चलो घर चलते हैं माँ आपके बिना घर सुना सुना लग रहा है मैं भी इतने दिनों से इंतिजार कर रहा हूँ कि आप आओगी माँ चलो न माँ घर में इतना कुछ हुआ फिर भी आकर देखने का मन नहीं किया आपको माँ चलो न मा दीदे दीदे ए सुन तो भी इनके साथ मिल गई है क्या मुझसे बात नहीं करेगी मुझसे बात नहीं करना चाहती है दीदे ये माँ क्या बोल रही है हमने कभी से नवकराने की तरह रखा था दीदे दीदी, दीदी मुझसे बात करो दीदी, मैं आपसे ही बात कर रहा हूँ, हमेशा मेरे सपोर्ट में बात करती थी न, तो आप क्या हो गया आपको दीदी, मुझसे जाने को कहों मैं चला जाओंगा, लेकिन इसे खामोश मत रहो दीदी, मेरे चेहरे से भी नफरत हो गई है कि ठीक है जब भाई कहकर आओगी न तब देख लूँगा मामा अगर मैं सिर्फ आपका भामजा होता तो यहां कभी नहीं आता आपका दोस्त हुब बच्पन से इसली आया हूं मामा यह सब क्या हो रहा है मामा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है मामा पुरुशत्तम कितना बदल गया है आपकी शादी को रोकने के लिए वो क्या क्या नहीं कर रहा है अपनी चांदनी के शादी उस कोडिया रसू से करवाने की जोगाओं इससे तुझे क्या अरे आप पागल हो गयों तुझे शादी करने के लिए लड़की मिल सकती है तो मेरी बेटी से शादी करने के लिए लड़का नहीं मिलगा तू आगा यह सब हो औरハ मेरी बेटी की शादी रोकने वाला तू होता कौन है चांदनी हमारी खर की लक्षमी है मेरे गुस्से की वज़े से उसकी जिन्दगी खराब मत करो तुझे इतनी चिंदा करने की ज़रत नहीं है जिसकी किसमत में जो लेखा है वही होगा तुझा जाके उस सोडा वाली से शादी कर ले चांदनी मैं तुमसे बात कर रहा हूँ यह सब यहां पर हो क्या रहा है यह वह एक खूने के साथ तुम्हारी शादी हो रही है तो मैं खामोश हुआ रहो गाए तुम चलो पहले मेरे साथ जलो घर पे चलते हैं घय मैं तुमसे बात कर रहा हूँ तुम्हें से वकली शिनासकता शोब्यों औरे जबना शादी कशादी कर भना चांद ए किसे के साथ दिरिश्टा चोड़ देते हैं मैं खून कर सकता हूं लेकिन शराब नहीं पीओंगा तो फिर मामा आज तुमने इतनी क्यों पीली मामा आँ बोला तो था मेरी दीदी का पती शराब पी कर मर गया था इसलिए मैंने ना पीने की कसम खाई थी लेकिन बहुत बेज़ जदी कर दी मेरी लगा था शराब पीने से दर्द कम होगा लेकिन वो तो दर्द और भी बढ़ता जा रहा है मेरा घर खुशियों से चेक रहा था लेकिन आज शम्शान की तरह लग रहा है दूसरे को रुलाने वाला इंसान खुद एक दिन रोता है मामा सबकी वचे मैं हूं कह रहे हैं इसलिए किसी से ज्यादा प्यार नहीं करना चाहिए वह यह तो जखम देगा यह जखम दिलाएगा इसलिए मैं किसी से दिल नहीं होंगा अरे तो फिर ना के आते हैं यह सब लोग इधर ही है ना मैं भी यहीं पर मामा अपने बच्चे को इस हालत में देखूंगे असर नहीं सोचता कल सुबह ही सबको बुला कर एक फैसला लेते हैं यह बहुत ज़रूरी है ए रानी तुम मुझे वहां लेकर जाएगी यह नहीं नानी मैं कह रही हूं ना वहां मज जाओ मानती क्यों नहीं आज मुझे वहां जाना ही है बहुत दिनों से इस दिन का इंतिसार कर रही थी तुम कार में रहे ना मैं बात करके आता हूं ठीक है पापा अरे सुनो कहा हो अभी आई जी बताए क्या लें गया नहीं वो सब कुछ नहीं चाहिए जी नमस्ते आपके सामने अचानक आकर ख़ड़ा हो गया आप सोचकर उलजन में होंगे ना करीनिया जब कॉलेच से आ रह कि निया किसी तरह उनसे संभल का रात हो गई पुष्टाच करने के बाद पता चला कि वो कोड़ी आर्सू के आदमे निकले मेरे लिए मेरी बेटी ही सब कुछ है उसे सही सलामत आपके घर में सौंब दू तो मुझे चैन मिलेगा अब इस बारे में आप क्या सोचते हैं वो मैं पहुंच गया हूँ जो कुछ भी होगा आपको बताऊंगा ठीक है आओ आओ आजाओ बेटा आओ आओ आजाओ बहुत दिनों बाद आए आजाओ बैठकर बातें करते हैं अरे बाहर क्यों खड़े हो आजाओ अंदर आओ मैं यहीं पढ़ीक हूं बड़ाया बैठने के औरी बोल रहा है क्या बाते बापा सब को बाहर बैठा कर रखा है अरे ऐसे बाहर बैठकर बातें करेंगी न तुम बैठो न आओ दरसल मैंने एक फैसला किया है क्योंकि मेरी उम्र हो चुकी है इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरी सारी जायदाद सभी बच्चों में बराबर बराबर बांट दिया जाए इसलिए सबको बुलाया है मैंने अब मुनिम जी जरा कागजात वगरे लेकर आईए हाँ बड़ी बेटी महा लक्ष्मी तुझे क्या चाहिए बता पापा अभी यह सब क्यों तुझे वो फार्म हाउस पसंद है ना तो तू वो रख ले वैभो लक्ष्मी बेटी तुझे क्या चाहिए मुझे कुछ नहीं चाहिए पापा ये तेरे बाप के दिल में क्या है ये पहले से जान ले बाद में पच्टानामत अपने बेटे को क्या पहले से ही पूछ लो आप अपने बेटे को क्या देने वाले हैं पहले बताएंगे क्या मैंने उससे पूछा था कि तुझे जायदाद या लड़की में से क्या चाहिए तो उसने का था पापा में खुद कमा लूँ उस लड़की से उसकी शादी करवाओगे यही कहना है ना आ अगर ऐसा मेरे मन में आही गया है तो उसे हो जाने होता है कर थीक है अगर यह जमीं जायदाद का मालिक नहीं होता То कोई अपनी बेटी से देता क्या सवाल ही नहीं उठता है इसलिए मैं जायदाद का बंटवारा करना चाहता हूं, फिर सारी मुश्किलें qatm. मतलब हम लुक जायदाद के लालश में शादी करवाना चाहते थे, रिश्तेदारी कोई माएनी नहीं रखती हम लड़के से शादी करवाना चाहते थे, शायदाद से नहीं क्यों तुम ऐसी बात कर रही हो तुम्हारा प्यार मुझे पता नहीं है क्या कैसे मजाक उड़ा रहा है अभी कैसी बात कर रहे हो अरे अभी भी तुम लोगों को अपने बाप के बारे में पता नहीं चला तुम लोगों को तुम्हारी कीमत दे कर तुम्हारा मूँ बंद करव दिन थाली में खाना और जो आने वाला तुम लोगों को उसकी जरूत पहले आरे मैंने उन्हें नहीं बुलाया है वो लोग खुदी मुझसे बात करने के लिए यहां आए हैं रिष्टे की तो बात करने आए होंगे ना आगा रखा तो पूछना की क्यों रखा यहे वोना सारी पहने एक साथ हो गई है ठकड़ा भगड़ा खरना शुरू कर दिया है उसका परिवार वैसे इतना भी बूरा नहीं है सुनिए पहले आप अंदल आए चलिए तुझे मेरे साथ आ रहा है नहीं तो फिर तुभी यहीं रहे जबाब जा रहे हैं तो मेरा यहां बातों को उल्जा कर जाने से क्या फाइदा होने वाला है तो बात करने वाला होता कौन होता है जरा सोचकर तो देखो मा क्या आप भी बोलने लगी जो किया वो याद दिला रही है क्या हाँ अब अच्छी बात है जो मेरी बात नहीं समझ रहा है वो यहां से चला जाए तो बेतर है वह गुसे में बात करें तो आप क्यूं बात कर रहे हो तुम्हारे और मेरे परिवार के बीट जो रिष्टा था अभी और इसी वक्त से वो टूट गया है मेरे मरने पर भी मत आना वरना तुम बाप के रिष्टे से आओगे और यह मामा के रिष्टे से आएगा वो क्रिया कल्ब का सामाद मुझे अभी दे दो मैं चली जाती यह रिष्टा रखने से अचाहे कि मैं खुदी जलकर मार जाओ अरे क्या बूर यह तुछ गर के अंदर जाओ और कफल लाकर इसके मूँ पर फैंक दो की पापा अब कैसी बाते कर रहें या कैसे भापा कोई इनको भरका रहा है लेकिन आप गुसे में कुछ मत बोल देना हाँ दिन लेकिन ने कुछ में खोल रहा है है पापा झांत कर ले आओ कफल और नहुदिए उस झाली मारूण मालकें मतलब हमारा भी अंजाम यही होगा क्या आप जो कह रहे हैं बिल्कुल भी सही नहीं है गलत है हाँ सही का ठीक कह रही हो इज़त देने की बात करके बेज़त कर रही हो खुश रहो हमारे चार दामाद अलग-अलग कोक से जन्म है इसलिए उनकी सोच अलग है लेकिन वसल को अपना बच्चा समझा वो लोग उसको काट कर चले गए पूरा गाउं यहां आया पर तुम लोगों का आने का मन नहीं किया हर वक्त दूसरों के बारे में सोचने वाले को यह दुनिया रोलाती है यही आज का दस्तूर बन गया है पर मैं अपने बच्चे को रोते न होगी तु किदर जा रही है कार में जाके बैठ और अब तुम लोग आओ या ना आओ यह शादी तो जरूर होगी और यह फैसला मैंने सोच समझ कर लिया है क्योंकि मुझे अपने बेटी की खुश्यां प्यारी है आप लोग मुझे माफ कर दीजिए आप लोग को आपस में जगरने की जुरौत नहीं है आपके परिवार को बिखेर ना नहीं चाहता आपके के परिवार को तोड़ने की वजए मैं नहीं बन नौट इस सब क्या बात कर रहे क्रणा ने मेरे जिजा जी को बेच जट करता है अधर बहुता है क्या दिखाव को अभी आप शुखाव अभी और फॉच्ट वागरा इद्रा इद्रा पर आप इद्रा करता है गर आए मेरे पापा पर तुमने हाथ उठाया इसका जवाब तुम्हें देना होगा महरबानी करके सब लोग यहां से चले जाए मैं कर रहा हूं चले जाए दादी मेरी एक मदद कर सकती हो बोल मेरे बच्चे क्या करना है आज तक मैंने तुम लोगों से कुछ नहीं मांगा है नब्बे साल की हो गई हूं सब लोग मिलकर मंदिर में मेरे सिर पर एक लोटा पानी डाल दोगे तो मैं चैन से मर सकूंगी मेरी आत्मा को शांती मिल जाएगी जब बुलाएंगे तब जाएंगे जब जाने के लिए कहेंगे तब चले जाएंगे हमें मेरी बस समझ के रखा है क्या अरे चला मामा आप एक दिन की बारिश से तुम्हारा सारा रिष्टा शक्कर की तरह पानी में घुल गया इतना बड जब तक मैं जिन्दा हूँ तो मुझे मिलने नहीं आई जब मर जाओंगी तब मुझे माला पहनाने तो आएगी या फिर उस वक्ट भी नहीं आएगी तेरी उस भटबटी पर बैटकर मेरी तो कमर ही तूट गई चलना भी मुश्किल हो गया है बेटा तेरी सभी बेहने आने को तयार है दादी की प्रोग्राम में पुरा गाहां आएगा तो सब दीदिया नहीं आएगी क्या घर का काम है तो करना ही पड़ेगा नानी चलो ना कहां तुमारी मा कारिक्रम मैं नहीं आ रही हूं के लिए हमारी पर नानी ने मंदिर की कितनी सिडिया चोड़ी होंगी हमें मुस्कुरात हुए जाना चाहिए नहीं आ रही हूं कहां नानी नहीं आ रही हूं नहीं आ रही हूं नहीं आ रही हूं नहीं आ रही यह जो जो प्रेंड नमस्ते अमस्त इस टीपर ने अव्य ते अच्छा अच्छ अच्छ कि नाथ ळिया सुन तुम भेज्ट थे कि सब्सक्स काईर इसक्ट कि है किश्ट कर दोडलो आज आज़ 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 पन पर जो क्या हुआ जी तामर मलालन सेंड यार का इस गाव में बहुत बड़ा नाम है तुम्हारे घर में जो यह खाना देने वाले हैं उनके लिए मैं इलाम नहीं कर सकता कोई भी एरा-गेरा आजाता यहां पे तो सुनिये बाद तो सुनिये तो नाम बड़ी चीज होती है क्या हुआ फिलता यूटर्ण शवर्य सेंड़िया यूटर्ण लेगर केक यू जा रहे हैं आई यह से आए संभिवेटी आइए नमस्ते आज़े डिटी अब रेक्ट वेलकम वेलकम् आप्रका मुल्का आपते नमस्ते आइए चलिये इतनी अचाड़के क्यों चारहे है आए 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 नमस्ते यह कि इन्सान जो गिना बुलायाता है बहुत सही आद्मी यह नमस्ते नमस्ते आ रहा हूँ आ रहा हूँ भाई इस फंक्शन में घुसकर दंगा करके तुझे मारने क्या प्लाइन किया है जरा बच क्या ठीक है ना बता दे रहा हूँ मां है प्राइजा दिया जदिया मेरा फर्स था बताना थीद है ठीक है ना मांचे ने लेकार इंसाने वह जिससे आप ख़ड़े गर के बाद कर रहे थे आदमी रखना सिर्फ उसी को आता है मैंने आदमी रखें वह अपनी पार्टी के आप चलाजा भी वह जीती रहो बेटी हमेशा खुश्य हो अरे आपका पैर छुना तो मेरा सोभागे है आप जाएए तू जो कुछ कर रहा है वो हर किसी के बस की बात नहीं है बेटा तेरा दिल बहुत बड़ा है हमेशा खुश्य हो सदा सहागन रहो बेटी हां आप से बोलना हो इस फंक्षन में आकर आप लोगों ने इसकी शोबा बढ़ाई है कम से कम खाना वना खा करके जाईएगा आप तो ऐसे जारे जैसे पराय में आये थे गाली दिना तो मुझ पे दो ऐसे दिल में रख कर के मत घुमो बाई आग है तो बुजाना तो पड़े है गया है मैं शेर हूँ बोल क्या कर सकता है गुस्सा कच्रे की तरह होता है कौन मैं बस एक सवाल पूछना चाहता हूं कि मेरी बेटी से बढ़कर उसमें ऐसा क्या है क्यों मेरा मुझ खुलवा रहे हो सुनिये आपको जरा भी अकल है क्या सबकी वज़े वह है और आप उस मा दीदी मेरी बात तो सुनो ए सुन मैं कल ही अपनी बेटी की शादी करवा दूँगी अपने आपको मामा बता कर मैं ही माला पहनाओंगी इसे और अगर ऐसा नहीं किया तो मेरा नाम बदल देना हाँ भाई भाई कहकर इसको हमने सर पर उठा कर रखा था लेकिन इसने तो हमारे दिल को मटके की तरह तोड़ दिया है आज तक हम सब बेहनों के बीच में जित्ती भी खुशियां थी आज वो खुशियां रही ही नहीं सब लोग एक दूसरे को मूँ फेर कर चली जाती है अपना क्या रहे हो तुम लोग तो फिर अब तक शादी क्यों नहीं की उसने मा आपके शडियंत्र के बारे में हमें सब पता है पीट पर वार करती हो और मूँ पे मुस्कान रखती हो इसे पकड़ी मा अब मैं कुछ बोल सकती हूं देखो अभी तुम लोग मंदिर के अंदर क्या तुम्हारा भाई तुम लोगों के लिए अच्छा साबीत नहीं हुआ तेरा पती बेरोजगार था उसे मीनी बस खरीद कर किसने दी तेरे भाई नहीं दी थी ना कर्स से पैसे लिए थे आज तक उस बस के लिए करजा भर रहा है बिचार तेरा भाई और तू ऐसी बात इन पर जो किया है उसके उलाहना मत करो इससे बहतर होता कि नहीं करते यह बोल रही है तो इनको बोल ले दो ना मा मैं इनको कोई उलाहना नहीं दे रही बस इने सब याद दिला रही हूं क्या मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी की बेटियों की शादी बड़े अच्छे घर मे हो लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये लोग क्या चाहती है किस तरह की बाते सोचती है क्या एक मा के दिल में अपने बेटे के लिए कुछ इच्छाए नहीं हो सकती क्या मेरा दिल नहीं चाहता मेरे बच्चे खुश रहे इसने सारे दुख उठाए पर तुम लोगों को खुश तुम पूछो अपने आप से कैसी बहने हो तुम लोगोंने क्या किया है अपने बाई के लिए जब तुम बीमार पड़ती थी तो मेरा बेटा ही तुम्हें होस्पता लेकर जाता था तुम्हेरे पती नहीं लेकर जाते थे कितनी सेवा कितना पीजी बटगा सब कुछ भूल तुम लोग और आज देखो कितना अकेला कर दिया है मेरे बेटे को हलो लाइन पर हो क्या कहां मर गये इसके पावन मन को कोई समझ नहीं पाया मेरे खुल देता है हम लोग तेरे पैस दोकर पानी पिये तब भी कम है माफ कर दे हम सबको बहुत भला बुरा कहाना हमने तुछ से मेरे पते कि कितनी बतत किये तुने इस बार माफ नहीं करेगा कि अपनी बेहन को बढ़ा दे ले तेरा माफ कर दे कि नए यहां कुछ नहीं है साले साब मुझे माफ कर दो अरे को बात भी में इसलिए एक दूसरे से इस तरह मुँ फेर कर जा रहे हैं जाओ तो मुझे गाली दो यह आप लोगों का हक है मुझे मारना है तो मार लो मेरे साथ जो भी करोगे मैं सहलूंगा लेकिन महरवानी करके मुझसे बात किये बिना मत रहो तो मैं सहल नहीं कर सकता है है कि आप लोग जो कुछ भी कर रहे हो न वो भी एक तरे का प्यारीर को right belongs आघै हुर में भी जो करना वो यह प् información कि मेरा उन्ह बतार है कि मैंनेThese आप लोगों के कहने परशादी नहीं लेकिन कोई मेरी मजबूरी समझ सकता है मेरी परवरिष के बारे में बात करने लग गा है आप कहरे हैं कि आप ने मुझे ऐसे पाला उस बात के लिए मैं आपका खर्दार हूँ और ये भी ऐसा ही बात कर रही है अरे लेकिन इसका मनलब यह तो नहीं हो सकता ना कि मुझे उसे प्यार हो जाए जब भी मैं उसे देखता हूँ तो उसके चेहरे पर मुझे अपनी वेन दिखा ही देती है मैं कैसे अपना घर उसके साथ बजा सकता हूँ अरे मुझे बच्पन से आप लोग देखते हैं आ रहे हो आपकी इजह की अनुसार अगर शादी करूँ तो दो लोगों की जिंदगी बरबाद होगी मैं किसी के मन को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता दीदी के मन को ठेस नहीं पहुंचनी चाहिए रिष्टेदारी तूटनी नहीं चाहिए इसलिए 40 साल के मामा से 16 साल की लड़की की शादी करवा देते वो बच्चों को जनम देकर आभी भी तकली भोग रही है सब हम लोग नहीं देखते अगर मैं इससे शादी करूँगा तो इसको दुख होगा और अगर उससे शादी करूँगा तो इसको दुख होगा दोनों को भी कोई दुख ना हो इसलिए मैंने बाहर जाने की कुशिश की और वो मेरी सिंदगी में आए और हम दोनों एक दुसरे को पसंद करने लगे शायद भगवान की यही इच्चा है इसलिए मैंने आप सबको बताया और इस बात को लेकर आपने एक दुसरे से मूँ फेर लिया ठीक है अब ही बताइए मैं इससे शादी करूँ कर लेता हूँ या चंदा से शादी करनी है या फिर दोनों से शादी करनी है बोलिए अपने धरम में दो शादी करना कोई बड़ी बात नहीं है आप लोग जो बोलोंगे हो मैं कर लूँगा लेकिन यह रिष्टा नहीं टूटे किसी का दिल दुखना नहीं चाहिए वरना मुझे बहुत तकलीफ होगी रिष्टेदारी में शादी करके हर कोई खुशी रहता है बेटा तुम भी कर लो मुझे नहीं चाहिए मुझे ये बातें करना, हसना, मिल चुल कर रहना मुझे किसी में अलक अलक चीज़ें पसंद नहीं है पर सर्फ तुम में पसंद है गुणा तुम हमेशा इसे जहने अच्छी बात है इसके कोई पिता नहीं है तो इसी से शादी करवा देते हैं मुझसे शादी करने के लिए तुम तैयार हो ना गुणा शादी कर लूँगा तुम खुशतो रहोगे ना गुणा कोशिश करूँगा मैं तुम्हें किसी चीज के अच्छी की कमिनी होने दूगा आपको रोना भी आता है यह मुझे नहीं पता था आपको रोते हुए देखू हम सब कुरू ला दिया गुड़ा, ऐसा क्यों किया गुड़ा, ऐसा क्यों क्यों तरह सा कुछ नहीं है हम आई एह सब्सक्तर कियों किया एड़ा, ए एूज एमरे हम अर्जाइद्ट ए आदे जिस लेडिके को ये पसंद करता है, उसी लड़की से उसके शादी करवाएंगे, अगर किसी ने रोगा तो उसके टुक्रे टुक्रे करदूंगे मेरी माँ, अभी इसके गले में मंगल सुत्रे पहनाने को क्या रही है, इन लोग उने मुझे बुलाया, इसलिए यहां आई हूँ, मेरे पापा इस रिष्टे के लिए रासी नहीं होगा, डरो मत बेटी, मेरे मामा बहुत गुस्से में है, हालात अपने आप परिस्थितियों क हमने तुझे अपने परिवार का हिस्सा समझा था, उस कोड़ियार सुने, हमारे परिवार के गले पे तलवार रखी है, मेरे सामने और कोई रास्ता नहीं है, मेरे सारे रिष्टेदार नीचे बैठ जाओ, आस-पास में कोई नया चरा बैठा है गया, यह तुखला नहीं है चुपकर वार करता है कायर, मर्द का बच्चा है, तो सामने आकर मेरे बेटे से मुकाबला कर, चलो वे, चलो, आजो, चलो, चलो, सुन बेटा, इसे इसके घर पर पहुचा दे, ठीके पापा गोड़ा सिंगाम, तेरा बाप मैं मर्द हूँ की नहीं, यह पूछ रहा था, इसलिए मैं यहाँ आया हूँ सिर्फ तू लड़की उठा सकता है क्या, मैं भी उठा सकता हूँ, तूने एक को उठाया, मैंने दो लड़कियों को उठाया दो नहीं भाई, तीन अरे बच्चों को भी नहीं छोड़ेगा क्या, उसको यहाँ छोड़के बाकियों के लेके जा, चलो उत्रो, अरे ओ लड़कियों हाई गुड़ा, डर लग रहा है क्या, डर, हमें क्यों डर लगीगा, जब तुम हमारे साथ हो, छोड़े मामा, अच्छी तरह से पिटाय करना, हम फाइट देखने आए, अबे अच अरसी, ए रुमाल, तुम दोनों भारा हो, क्यों, मैं जिसको मारता हूना, उसका वसन कम से पचास किलो होना चाहिए, तुम दोनों अंडर वेटो, गेट आउट, चलो आओ, अच्छा वैसे इसमें कोई किसान है क्या, वो लोग मेरी तरफ आ जाओ, किस लिए, किसान के पेट पे पहले हिलाज पढ़ चुकी है उसको मैं भी मारूँ क्या, किसान किसान को नहीं मार सकता है, इसलिए बोल रहा हूं, किसान किसान के पास ही जाएगा ना, जा रहा हूं, और यहां पर बीपे, शुगर, हार्ट पेशन, ऐसा कोई है क्या, अगर है तो इस तरह आँ आजाओ, मैरे को है, मुझे भी, है, तो म काम करके हाथ एकदम कड़को चुके हैं, अभी इतना मारूंगा ना, मारो रे, हाँ, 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 एइनके हटी पसी एक हर दो, क्थब आप झाल, कियो को, आप झाल, कि वार है लेक लेक अख़ों, हुआए हुआंप। हुआएएएएएएएस दिस समकस्मुपदी मुझते सुम्र। हुआएएएएएएएएएए आप को, अप पनोगी आप जने हमना है आए! मैंने जिनको आपने भाई की तरह पाला था, उनको तुम लोग ने मा डाला? झाला! हाई फ्रेंस आज हमारे घर में शादी है हमारे गुणा सिंगम की अरे आओ आओ बेटा आओ देख रहे हो आज हमारा पूरा परिवार यहां इकठा है तो कितना अच्छा लग रहा है इसे कहते हैं अच्छाल और भारा पूरा परिवार चलो अच्छा है कम से कम सब लोग एक तो हो गया हुआ हमें चलना आता है यह जाओ यह शुरू हो गया देखा हलो वाट्स गोईंग ओन क्या टेंशन आओ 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 ए पापा परी पैदा हुई है अपने घर में मालक्षमी यह मा ने चाहर लडकी आगां को जणम देने के बाद पांच पे लड़की को जनम दिया अभी भाई का अगला बेटा होने वाला है फैंबील प्लानिंग करने के लिए बोल दिया है यह यह बोल रहा है यह बेटा बै लड़की क्या होता है पापा जनम देने से कुछ नहीं होता परवरिश जरूरी है इस परी के बाद और क्या चाहिए अभी लड़कियों की डिमांड जाता है बच्ची लगता है तुझे भी महीं पालूगा पापा कैसे हैं स्ट्रेव ऐसे हैं सुपकिए पालूगा है झाल झाल